तोस्तों आजकल क्या हो गया है अपन इमेजेस जो है फोटो जो है वो बड़े बड़े कैमेरे से अच्छे पिक्सल में क्लिक करते हैं डीसलर से क्लिक करते हैं और मोबाइल में लेते हैं और लोगों को फॉरवर्ड करते हैं वाटसाप से लेकिन जब आप वाटसाप से फॉर और आगे बेशचे टाइम वो कभी फट गई तो क्या फाइदा तो आज के वीडियो में देखेंगे कैसे हाई क्वालिटी में सब को इमेज भेजे वाटसाप पे आज के वीडियो में मैं आपको दो तरीके बताऊंगा एक तरीका की मोबाइल से कैसा भेजे और दूसरा तरीक वाटसाप डेक्स्टॉप से कैसा बजए डेक्स्टॉप से कोई भी इमेज कैसे बज़े तो पहला तरीका देखतें मोबाइल से तो आपको क्या करना है यहां पर जो आपको दिख रहा है है उसको सिलिक कीजिए इसके अंदर आपको करना है डौकुमेंट Mixed 99 का बाद में आ और आना है आपने और यहाँ पे Pictures और Video मेंसे 시लेक करना है कब भी आप वीडियो सिलेक करके तो शारे Videos के फोलडर दिखेंगे, 24 MB कि है तो मैं select कर लेता हूं यह बोलेंगा आपको image send करना है हां send करना है तो देखें आप यहां नीचे देख पा रहे हो 17 MB की image जो है वो जा रही है 17 MB वैसे कि वैसे ही ना कि कोई आपकी image की quality घश रहेंगी ना कोई ना कोई तो ऐसे तरीके से आप high quality बैच सकते हो तो अगला WhatsApp जो है desktop पे open किया आपको करना है send image के लिए यहां पर click करना है photos and videos select करने के लिए click करो आपको पता ही है WhatsApp का सी use करना है वो मैं आपको नहीं बताऊंगा तो देखें मैं आज यह मेरे बच्चे के photos है ना cute तो चलो एक कोई भी photo select करते ही है मैंने DSLR से की चाहिए देखो 2.85 MB का वीडियो है photo है sorry कभी मैं इसको open करता हूँ तो चलो भेजते हैं यह कभी मैंने photo भेज दिया कि अधिक है जा रहा है जा रहा है जा रहा है तो इंटरनेट थोड़ा अध्स लो है तो जा रहा है जब यह चले जाए तो आपन देखेंगे इसकी quality क्या रही है थीक है हाँ तो यह photo चला गया है तो जब मैं इसको download करूंगा लेट से इसको मैं download करता हूँ तो आप आप देखो download open यह download मतलब क्या हुआ ना जब आप आगे बंदे को भेशते हो तो क्या quality में मिच गया देखो 2.96 KB राइट एक्चुल था अपना 2.85 MB का लेकिन जा कितना रहा है 2.86 KB तो चलो देखते हैं कि full resolution में कैसा भेज़े तो आपको क्या करना है क्लिक करना है बट आप अब तक photos करके बैश्टे तो अब आपको करना है as a document देखिए document भी same ही है लेकिन document करते हो तो आपको देखो जब आपने document किया है अब same image मैं select करता हूँ जो कि 3.85 MB की आप दिखा देता हूँ मैं आपको proof के लिए यह मैं properties में जाता हूँ और properties में कभी आप देखोंगे 2.85 MB की ओके इसको select कीजिए open कीजिए और बुलिए same देखिए जब यह अगले बंदे को जाएगा तो उसको दीखेगा यह as a PDF ऐसा है लेकिन वह उसको जब डाउनलोड करेगा डाउनलोड के बाद में उसके गैलरी में as a image ही देखने लगेगी हो तो टेंचन लेने वाली बात नहीं है वह as a image ही देखिए और यह बंदा कभी अगले वाले को forward करता है तो जब वह forward करेगा फिर भी उसको 3 MB जाएगा लेकिन उसके गैलरी में वह as a image दिखेगा तो टेंचन वाली बात नहीं इमेज करकर दिखेगा सेम इमेज कभी वह Facebook पर अप्लोड करता है तो आपकी रहेगी high quality तो चलिए इस image को भी चेक कर लेते है कि क्या रहा तो यह हो गई है send तो चलो देखते है इसकी quality इसको करते है download जो मैंने भेजी थी यह हो गई 210 KB मतलब 2.9 MB की यह है और जो नॉर्मल फोटो करके भेज रहो है 296 KB तो जब इमेज छोटी हुई ही जब उसको जूम करोगे तो पिक्सल फटेगी तो इस तरीकी से भेजिए as a document और कभी वह आपका image फटेगा नहीं same quality में जाएगा tension वाली बात नहीं है आगे वाले image तो चलो बेचते रही है ऐसी image और Facebook पर upload करोगे तो आपकी फोटो भी कभी फटेगी नहीं चलो अच्छा है तो कभी आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही मैं वीडियो अप्लोड करता हूँ और आपको मिलते रहेंगे अच्छे अधा हिंदी यूटूब चैनल को और धन्यवाद